एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि when was article 31 C inserted क्या आंसर है ए बी सी डी इसका आंसर आप वीडियो पॉज करके ज़रूर देना। तो देखो, इसका आंसर मैं बता रहा हूँ, उससे पहले उसका एक्सप्लेनेशन आर्टिकल 31 सी बोलता है कि जो डीपीएसपी है, जैसे कि 39 बी और 39 सी ठीक है, जो कि वो बात करती हैं कि जो रिसोर्सेज हैं वो इक्वली सबको बांटना है, और 39 सी बोलता है कंसंट्रेशन ऑफ़ वेल्थ नहीं होना चाहिए। ये स्टेट इस पे लॉज बना सकती है इवन दो अगर वो फंडामेंटल राइट 14 और 18 19 को वॉलेट कर रहा है। और फिर सेकंड में ये भी बोला था कि वो जुडिशियल रिव्यू के बाहर है, ठीक है nobody can challenge that तो ये एक सोशलिस्टिक प्रिंसिपल है। और अगर हम देखें कि कब आया तो 1971 में इंदिरा गांधी के इलेक्शन के टाइम पे उन्होंने नारा दिया था, गरीबी हटाओ। तो अब आप सोच सकते हो कि 1971 में ये गरीबी हटाओ और गरीबों के प्रति लॉ कब आया होगा, ठीक है? तो आंसर is सी। अच्छा जो इसका दूसरा प्रोविज़न है कि वो जुडिशियल रिव्यू के बाहर है, कोई कोर्ट उसको चैलेंज नहीं कर सकता है। It was challenged by Kesavananda Bharati case in 1971 और जो उसका सेकंड प्रोविज़न है वो कैंसिल कर दिया गया नल एंड वॉइड लेकिन जो फ़र्स्ट प्रोविज़न है 39 31 सी का, वो कंटिन्यू किया गया, ठीक है? अच्छा बाद में <clears throat> फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में इंदिरा गांधी ने सभी ये जो डीपीएसपी है, उसको सब यहाँ पे रख दिया कि डीपीएसपी सारे हम ला सकते हैं। इवन दो फोर्टीन नाइनटीन वॉलेट हो रहा है अगेन मिनर्वा मिल्स केस में भी उसको हटा दिया गया null and void thank you.